नमस्कार बच्चों, आगे हमने कक्षा सात हिंदी में पाठ पहला चित्र के संग संग और काव्य दो तब याद तुम्हारी आती है पढ़ा। आज हम हिंदी विषय में व्याकरण में जो लिंग परिचय है वह पढ़ने वाले हैं। तो लिंग शब्द का अर्थ क्या होता है? लिंग शब्द का अर्थ है जिस शब्द से वह शब्द स्त्रीलिंग का है या पुल्लिंग वाला है तो वह पता चलता है। इस शब्द में जैसे स्त्री जाति और पुरुष जाति और कोई भी चीज वस्तु भी आ सकती है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, एक पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर लिंग के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, जिसमें पहला है पिताजी आज बाजार गए हैं। दूसरा है पेड़ हवा से गिर गया। तीसरा उदाहरण है माँ कपड़े धो रही है। चौथा उदाहरण है तुम्हारी घड़ी कहाँ है। पांचवा है दादी रामायण पढ़ रही है। आगे है भैया काम पर गए है। बच्चों, यहाँ पर जो पिताजी, पेड़, माँ, घड़ी, दादी, भैया आदि शब्दों से वह शब्द स्त्रीलिंग का है या पुल्लिंग का, वह हमें पता चलता है। जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उन शब्दों को पुल्लिंग कहा जाता है। जैसे पहला उदाहरण है पर्वत बहुत ऊंचा है, तो यहाँ पर पर्वत कैसा है, तो क्या उत्तर मिलता है? पर्वत ऊंचा है। तो पर्वत कैसा, जिससे हमें पता चलता है, कैसा शब्द से पता चलता है वह शब्द पुल्लिंग का है। दूसरा उदाहरण है सभी का बचपन बहुत सुंदर होता है, तो यहाँ पर सुंदर शब्द है, तो कैसा होता है? सुंदर होता है। तीसरा है जहाज डूब गया है। क्या डूब गया है? जहाज। तो जहाज कैसा होता है? तो जहाज पुल्लिंग शब्द है। आगे है ये डब्बा मेज पर रख दो, तो यहाँ पर मेज शब्द क्या है? पुल्लिंग शब्द है और डब्बा शब्द भी पुल्लिंग का है।
स्त्रीलिंग की परिभाषा। जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है, ऐसे शब्दों को स्त्रीलिंग कहा जाता है। जैसे उदाहरण पहला है, उसकी तो खटिया खड़ी हो गई। दूसरा है, किताब बहुत पुरानी है तो किताब कैसी? धूप निकल गई है तो क्या निकल गई है? धूप निकल गई है। तीसरा है, यह सीता की बंदूक है तो यहाँ पर सीता और बंदूक दोनों शब्द स्त्रीलिंग के है। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जिसका हमने लिंग परिवर्तन किया है किया है। पुल्लिंग शब्द से स्त्रीलिंग शब्द कैसे बनता है? लड़का शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? लड़की। पिता, माता, दादा, दादी, नर, नारी, राजा, रानी, घोड़ा, घोड़ी, हाथी, हथिनी, सुंदर, सुंदरी। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर कुछ स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं जिसका हमने लिंग परिवर्तन क्या किया है? पुल्लिंग में परिवर्तन किया है। चूहिया, चूहा, सुनारिन, सुनार, मालिन, माली, बेटी, बेटा, मालकिन, मालिक, सेठानी, सेठ, इंद्राणी, इंद्र, नौकरानी, नौकर। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर लिंग परिवर्तन के कुछ उदाहरण वाक्य के रूप में दिए गए हैं। जैसे शिक्षक का लिंग परिवर्तन क्या है? शिक्षिका। तो शिक्षक पढ़ा रहा है, उसका वाक्य परिवर्तन क्या होगा? लिंग का शिक्षिका पढ़ा रही है। दूसरा है गाय बैल, तो गाय दूध देती है, बैल किसान का मित्र है। तीसरा है देव देवी, देव प्रसन्न होकर वरदान देते हैं, देवी प्रसन्न होकर वरदान देती है। घोड़ा घोड़ी, महाराणा का घोड़ा बहुत वफादार था, सवार की रक्षा के लिए घोड़ी ने अपने प्राण दे दिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर हमने लिंग परिचय पूरा पढ़ लिया। अब इसमें हमने क्या क्या देखा? पहले तो क्या देखा? लिंग की व्याख्या यानी परिभाषा। दूसरा, लिंग के कितने प्रकार होते हैं? दो, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। लिंग कितने प्रकार के होते हैं? दो।
एक स्त्रीलिंग, दूसरा पुल्लिंग। आगे हमने क्या देखा? शब्दों का लिंग परिवर्तन। तो स्त्रीलिंग शब्द से पुल्लिंग बनाया, पुल्लिंग शब्द से उसका स्त्रीलिंग बनाया। आगे हम क्या सीखे कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग का है, कौन सा शब्द पुल्लिंग का है। तो शब्द की पहचान यानी लिंग पहचान। जैसे शिक्षक तो शिक्षक कैसा होता है? तो शिक्षक पुरुषवाचक शब्द है। शिक्षिका कैसी होती है? तो शिक्षिका स्त्रीलिंग शब्द है। तो इस तरह से लिंग पहचान भी देखा। गाय कैसी होती है? तो स्त्रीलिंग शब्द है गाय। बैल कैसा होता है? तो यहाँ पर शब्द का लिंग पहचान भी हमने देख लिया। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं वह लिंग परिवर्तन लिंग परिवर्तन के पूरे वाक्य दिए गए हैं। तो शिक्षक पढ़ा रहा है, शिक्षिका पढ़ा रही है। तो यहाँ पर शब्द के बदल जाने से पूरे वाक्य में बदलाव आता है। तो बच्चों, यहाँ पर जो हमने पूरा लिंग परिवर्तन और परिचय पढ़ा, तो यह सब आपको अपनी सी डब्ल्यू की नोटबुक में लिख लेना है। और अब हम आगे के वीडियो में मिलेंगे। तब तक को आपको यह गृह कार्य अपनी सी डब्ल्यू की नोट में करके रखना है, ठीक है? चलिए अब हम आगे मिलेंगे।